नमस्कार दोस्तों, civil engineering support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, वैसे तो आपको भी पता है कि घर रोज़ रोज़ नहीं बनता है और घर में सीढ़ी का क्या इंपॉर्टेंस है ये आप भी जानते हैं, लेकिन दोस्तों इतना इंपॉर्टेंस होने के बाद भी कुछ लोग सीढ़ी बनवाने में कुछ गलती करते हैं, कुछ अनदेखी करते हैं, जिसको कि फ्यूचर में उनको काफ़ी परेशानी होती है। अब देख लीजिए दोस्तों, ये जो सीढ़ी का जो फ्लाइट का एंगल है फर्श से, वो कितना रखना चाहिए। ये एंगल दोस्तों 30 से 35 डिग्री, अगर रेसिडेंशियल भवन है तो उसमें 30-35 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग इसको उसके ऊपर ले जाने की कोशिश करते हैं और दिक्कत यह होता है दोस्तों कि जब सीढ़ी पे चढ़ते हैं या फिर उतरते हैं तो थकावट ज़्यादा होती है, तो इन सब चीज़ का ध्यान देंगे। अब बात कर लेते हैं कि जो फर्स्ट फ्लाइट है, सेकंड फ्लाइट है, तो आखिरकार इसकी थिकनेस कितनी रखनी चाहिए। दोस्तों हमें जो भी मटेरियल यूज़ करने हैं वो बहुत सोच समझ के इस्तेमाल करने होते हैं। क्योंकि स्टार्टिंग से ही दोस्तों घर बनवाने में मटेरियल कॉस्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा रहता है, ये समय के साथ बढ़ता ही जाता है, इसलिए ये कभी सस्ता नहीं हो पाता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, चलिए मैं आपको मेजरिंग टेप निकालता हूं और आपको नापी करते हुए दिखाता हूं और साथ ही साथ बताने की कोशिश करता हूं कि आपको कौन सा पार्ट्स को किस तरह से बनवाना है। आपने फ्लाइट एंगल तो देख लिया, अब दूसरा चीज़ देख लीजिए आपकी आखिरकार इस फ्लाइट का थिकनेस कितना रखा जाए। तो दोस्तों 4 से 5 इंच आप रखवा सकते हैं। 4 इंच का जो फ्लाइट होता है दोस्तों, उससे आपका काम आसानी से चल जाएगा और आपकी थोड़ी सी मटेरियल की भी बचत हो जाएगी, तो ये अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ट्रेड का, ठीक है, मतलब कि एक स्टेप का हाइट कितना होना चाहिए ताकि हमारे घर के, चूँकि घर में सभी एज के लोग रहते हैं दोस्तों, कोई बुजुर्ग होते हैं, कोई यंग होते हैं। यंग लोगों के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा एज के लोगों के लिए दोस्तों सीढ़ी चढ़ना तो वैसे भी एक चैलेंजिंग वर्क है और इसलिए हम राइज़र का जो हाइट है उसको बहुत ही सोच समझ करके देना चाहिए दोस्तों। मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ आपको 5 से 6 इंची रेसिडेंशियल भवन का राइज़र का हाइट जो है वो रख सकते हैं। इससे ज़्यादा कीजिएगा तो जो बड़े उम्र के लोग हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत होगी। और अगर बात कर लेते हैं ट्रेड का, जो विड्थ है, चौड़ाई है, तो आप जो है वो 10 इंची रख सकते हैं, 11 कर सकते हैं दोस्तों, लेकिन 9 इंच नहीं कर सकते हैं। कम कीजिएगा, चढ़ने में तो बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, लेकिन जब आप ऊपर से उतरते हैं तो पैर फिसलने का चांसेस बढ़ जाते हैं अगर आपने ट्रेड जो है वो छोटा दे रखा है तो। अब बात कर लेते हैं रेसिडेंशियल भवन के लिए, जो सीढ़ी की मिनिमम चौड़ाई है वो 3 फीट रखा जाए और 3.5 फीट रखिएगा तो आप आसानी से जितने भी अप्लायंस वगैरह है, जो भी आपके घर के सामग्री है, उसको आसानी से नीचे से ऊपर और ऊपर से नीचे ला जा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसकी चौड़ाई कम हो गई तो इंसानों को तो आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों, लेकिन कोई सामान अगर ले जाना हुआ आपको तो उसमें दिक्कत आती है। अब बात कर लेते हैं कि लैंडिंग किस तरह से डिसाइड करें। तो लैंडिंग के लिए मैं बता दूं दोस्तों, सबसे आसान तरीका है कि जितने चौड़ाई आपके सीढ़ी का है लगभग लगभग उतना ही चौड़ाई आप जो है वो लैंडिंग के भी दे सकते हैं। उससे 1-2 इंच ज़्यादा दे सकते हैं, लेकिन कम आपको नहीं करना है।
अब बात कर लेते हैं कि ये दोनों के बीच में गैप देना आवश्यक है। तो जी हाँ, गैप देना बिल्कुल आवश्यक है। तो कितना गैप देना चाहिए? तो चार से छः इंच फर्स्ट फ्लाई और सेकंड फ्लाई में गैप होना चाहिए। तो दोस्तों अभी मैं जिस साइड पे हूँ फर्स्ट लैंडिंग तक काम हो चला है और इसके बाद दोस्तों छत लेवल तक ढलाई अभी सीढ़ी की नहीं हुई है। और उसके बाद दोस्तों एक और आपके लिए चैलेंजिंग वर्क रहता है कि जो सीढ़ी रूम हो उसका हाइट कितना रखना चाहिए। तो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, अगर आप लगभग लगभग आठ फीट का हाइट अगर सीढ़ी रूम का देंगे तो वो आपका काम हो जाएगा। तो फिर मिलते हैं, नमस्कार।